जय मसीह के दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है फिलिप्पियों की पत्री, उसका तीसरा अध्याय और उसका तीसरा वचन। वचन कहता है, सच्चा खतना वाले तो हम ही हैं जो परमेश्वर के आत्मा में उपासना करते हैं, मसीह यीशु पर गर्व करते हैं और शरीर पर भरोसा नहीं रखते। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरा वचन अद्भुत और आशीषित है। दोस्तों, वचन हमें क्या बताता है? वचन हमें यहाँ प्रार्थना करने का तरीका बताता है। पौलुस बताता है कि मुझे हमें किस तरीके से प्रार्थना करनी है। हम असली भक्ति करने वाले हैं, हम हैं जो भक्ति करना जानते हैं, क्योंकि हम आत्मा में उपासना करते हैं, हम मसीह पर गर्व करते हैं और हम शरीर पर भरोसा नहीं रखते हैं, क्योंकि शरीर प्रार्थना और परमेश्वर के आड़े आता है। शरीर नहीं चाहता कि हम प्रार्थना करें, शरीर नहीं चाहता कि हम परमेश्वर को ढूंढें, परमेश्वर को हम परमेश्वर के करीब जाएं। शरीर आराम चाहता है। शरीर के द्वारा ही शैतान हमें, हमें पाप में लेकर जाता है, आजमाइश में लेकर जाता है, परीक्षाओं में लेकर जाता है। लेकिन हम उस शरीर को, उस शरीर पर भरोसा ना करके उसे अपने बस में करें। इसलिए पहला कुरिन्थियों 9:27 में स्पष्ट रूप में पौलुस ने कहा है, परंतु मैं अपनी देह को यंत्रणा देकर वश में रखता हूं, कहीं ऐसा ना हो कि मैं औरों का प्रचार करके स्वयं अयोग्य ठहरूं। हालेलुया। वो नहीं चाहता है, वो जानता है कि शरीर की, शरीर की शक्ति क्या है। वो जानता है कि शरीर के द्वारा शैतान पाप में हमें डालता है। इसलिए, इसलिए वो कहता है कि मैं अपने शरीर को यंत्रणा देकर वश में करता हूं। जो मैं चाहता हूं वही, जो मेरी आत्मा चाहती है वही शरीर करता है। जिस तरीके से मेरी आत्मा चलाती है मेरा शरीर उसी तरीके से चलता है। और हमें मसीहत का जीवन आत्मा के द्वारा ही बिताना है, और उस आत्मा के द्वारा, उस आत्मा की अगुवाई के द्वारा भी बिताना है जो परमेश्वर ने हमें दी है। परमेश्वर की आत्मा के द्वारा हमें अपनी आत्मा को चलाना है, शरीर को अपने बस में करते हुए। क्योंकि एक व्यवस्था, जब हम प्रभु में नहीं थे, जब हम हमारी आत्मा जिंदा नहीं थी, तो पौलुस ने अपनी व्यवस्था बताई है कि हमारी व्यवस्था क्या होती है रोमियो 7:15 में। इसलिए जो मैं करता हूं उसको समझ नहीं पाता, क्योंकि जो मैं चाहता हूं वो तो नहीं किया करता, परंतु जिससे मुझे घृणा है मैं वही करता हूं। क्यों करता हूं? क्योंकि मेरा शरीर बस में नहीं है। मैंने, मैं शरीर के, शरीर के बहकावे में आ जाता हूं। इसलिए वो सब कहता है कि मैं शरीर को अपने बस में रखता हूं। दोस्तों, अगर हमें मसीहत जीवन जीना है, अगर हमें परमेश्वर की उपासना करनी है, तो हमें मसीहत, हम तो हमें शरीर को अपने बस में रखकर चलना पड़ेगा। हम शरीर के अनुसार नहीं, हम आत्मा के द्वारा चलें। हम शरीर के अनुसार नहीं, हम आत्मा के द्वारा उपासना करें, मसीह पर गर्व करें, जानें, उसको समझें कि मसीह ने हमारे लिए, हमें छुटकारा देने के लिए क्या-क्या किया है। वो बातें हमेशा हमारे मन में धारण रहे, वो बातें हमारे मन से निकले ना, हमारी आत्मा में बस जाएं, हमारे मन में बस जाएं कि मसीह ने हमारे जीवन के लिए, हमें पाने के लिए, हमें जीवन देने के लिए, हमें छुटकारा देने के लिए किन किन बलिदानों का उपयोग किया है, कौन कौन से बलिदान किए हैं। तो इसलिए दोस्तों, हम बहुत ही, हमें किस तरीके से जीना है, हमें अपने आप को जांचना है, रोज परखना है, ताकि हम परमेश्वर की उपस्थिति और उसके आशीष को कभी ना भूलें, क्योंकि वही है जीवन जो हमें देता है, वही जो है हमें संभालता है, और हम अपने आप को हम अपने आप को संभाल कर उसके मसीह जीवन को सफलता के साथ उसके आने तक उसका इंतजार करते हुए बिताएं। धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर, तेरे पवित्र सामर्थी नाम में अद्भुत शिफा है। सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगते हैं परमेश्वर। तेरी आत्मा के द्वारा हम चलें, मसीह पर गर्व करें और शरीर पर भरोसा ना रखते हुए तेरी मसीहत का जीवन तेरे साथ हम अपने जीवन को बिताएं। यही हमारी प्रार्थना है, यीशु मसीह के पवित्र सामर्थी नाम से मांगते हैं। आमीन, आमीन, आमीन।